हेलो गाइज, आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूँ अमेजिंग सी रेसिपी। ये देखिए, हमने आज बनाई है चॉकलेट पेड़ा, वो भी कितना डिलीशियस लग रहा है ना, और बन गए हैं सिर्फ पाँच मिनट के अंदर। पाँच मिनट से ज़्यादा आपको इसमें नहीं लगने वाले हैं गाइज। इसके लिए हमने लिया है घी एक चम्मच, और हमने लिया है दूध आधा बोल, फिर हमने लिया है Cocoa powder एक चम्मच, milk powder वन बोल, और ये हमने लिए पाउडर्ड sugar आधा बोल, और ये सौंफ ली है हमने, चॉकलेट सौंफ है ये। decoration के लिए आप पिस्ता, आमंड्स कुछ भी ले सकते हैं। अब हमने एक पैन लिया है जिसमें हमने घी डाला है और फिर milk powder और पाउडर्ड sugar. अब हम दूध भी इसमें ऐड कर देंगे और फिर सभी चीज़ों को इस तरह से मिक्स करेंगे। ध्यान रहे कि आपके मिक्सचर में लम्स ना पड़ जाएं। ये देखिए, धीरे धीरे करके हम मिक्स कर लेंगे। अभी हमने गैस की फ्लेम को मीडियम रखा है। जब ये पकना शुरू हो जाएगा तब हम इसे सिम कर देंगे। ये देखिए, इस तरह से हम सारा लम्स ख़त्म कर लेंगे और ये धीरे धीरे पकना भी शुरू हो जाएगा। इस तरह से चलाते हुए इसे पका लें। ये देखिए, आप इसे कंटिन्यूसली चलाएं, ये चार से पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता गाइज। गैस की फ्लेम को हमने सिम कर लिया है। अब ये देखिए, थिक होने लगा है ये धीरे धीरे, जैसे कि हम मावा निकालते हैं वैसा हो जाएगा एकदम से। ये देखिए, जैसे मावा है ना, धीरे धीरे सिकता है, फिर गाढ़ा हो जाता है और फिर एकदम से बर्फ़ी की शेप ले लेता है, उसी तरीके से ये भी हो जाएगा। ये देखिए, इसने पैन को छोड़ना शुरू कर दिया। हम थोड़ा सा चलाएंगे, उसके बाद ये बनकर तैयार हो जाएगा। इसको बिल्कुल भी छोड़े ना, नहीं तो ये कढ़ाई के चिपक जाएगा गाइज। बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बच्चों की फेवरेट पेड़े है ये, तो ट्राई ना करें ऐसा नहीं है, ट्राई ज़रूर करें इसे। तो गाइज देखिए कितनी अच्छी तरीके से हमने इसे पका लिया है। अब मैं इसकी कंसिस्टेंसी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, इस तरीके का ये पककर तैयार हो चुका है। अब इसने कढ़ाई को छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हम इसे बंद कर देंगे। गैस की फ्लेम को हमने बंद कर दिया है और इसे थोड़ा ठंडा होने दिया है इस तरीके से। ठंडा होने के बाद हम इसमें एक चम्मच Cocoa powder डालकर इस तरीके से इसे मिक्स करेंगे। ज़्यादा Cocoa powder आप ना डालें, एक ही चम्मच डालें, बहुत होता है एक चम्मच Cocoa powder. और मिक्स करने के बाद ये देखिए हमारा बैटर कुछ इस तरीके का बनकर तैयार हो चुका है। अब हम थोड़ा-थोड़ा बैटर लेंगे और इस तरीके से हम पेड़े की शेप इसे दे देंगे हाथों से घुमाते हुए और इसके अंदर हम सौंफ डालेंगे बाद में, क्योंकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाता है, फिर हम इसमें डालेंगे। ये देखिए, हम सारे पेड़े इसी तरीके से बनाकर तैयार कर लेंगे और बहुत ही सुंदर और अच्छे पेड़े बनकर तैयार हो जाते हैं। अब हम इन्हें डेकोरेट करेंगे चॉकलेट सौंफ से। आप जैम से भी डेकोरेट कर सकते हैं और नट्स से भी। ये देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ना छोटे छोटे पेड़े आ रहे हैं ना, इनको देखकर मुंह में पानी कंट्रोल नहीं कर पा रहे होंगे आप भी। ये देखिए हमने सारे पेड़ों को इसी तरीके से भरकर तैयार कर लिया है और अब ये तैयार हो गए हैं खाने के लिए। तो बताइएगा गाइस कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी, और रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।